Hello students, आप सभी का अपने YouTube channel New Era Maths Classes पर welcome है। और आज की इस क्लास में हमने जैसे कि बताया था आपको पिछली वीडियो में कि हम vector calculus की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं और आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा ये क्या है, multiple product of vectors. Vectors very interesting topic, और जो आप, अ, vector calculus पढ़ेंगे ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्कोरिंग बुक भी है एंड बहुत ही नॉलेजेबल। मतलब इसके जो टॉपिक्स हैं वो इतना मतलब आपके लिए फ़ायदेमंद है कि कई बार एक आध बुक ऐसी होती है जैसे कि सॉलिड ज्योमेट्री आप पढ़ चुके हो फर्स्ट सेमेस्टर में, जो कि थोड़ा बोरिंग भी है और इसका कॉन्सेप्ट ज़्यादा आगे जाकर के यूज़ नहीं होता है, लेकिन vector calculus के कॉन्सेप्ट हर किसी पेपर में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आज हम स्टार्ट करेंगे multiple product of vectors. आपने vector calculus में यहाँ पर जो हम पढ़ने वाले हैं, आपने टू वेक्टर्स की cross and dot products already पढ़ रखी है, अच्छे से सब जानते हैं कि ए डॉट बी यानी ए क्रॉस बी, यानी दो वेक्टर्स की अगर हम डॉट प्रोडक्ट या क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो उनका क्या-क्या रिजल्ट्स होता है ये सब आपको पता है। आज हम पढ़ने वाले हैं multiple product of vectors. Multiple product of vectors में आपको क्या पढ़ना है सबसे पहले देख लेते हैं। हमें यहाँ पर थ्री वेक्टर्स, कितने? थ्री वेक्टर्स की dot product, dot product and cross product, three vectors की dot and cross product and क्योंकि मल्टीपल बोला गया है, next A B C D, four vectors की डॉट एंड क्रॉस प्रोडक्ट। यहाँ पर जो हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, इस सीरीज में, तो हमें क्या करना है, हमें थ्री और फोर वेक्टर्स की डॉट एंड क्रॉस प्रोडक्ट को अच्छे से समझ लेना है। एंड इसी से रिलेटेड जो मैं क्वेश्चंस पोस्ट कर रही हूँ यूट्यूब कम्युनिटी पर, और जहाँ पर मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा मैक्सिमम, अ, संख्या में जो है स्टूडेंट्स के आंसर्स रॉन्ग आ रहे हैं। So please understand the concept of vector calculus. जितने भी मैं वहाँ पर, अ, क्वेश्चन पोस्ट कर रही हूँ सभी बेसिक से रिलेटेड है, सभी के सभी बेसिक से रिलेटेड है। सो प्लीज़ अच्छे से इसको समझिएगा और साथ-साथ उन क्वेश्चंस के आंसर करने की कोशिश कीजिएगा। और जैसे कि आपको पता है कम्युनिटी पोस्ट पर सिर्फ आपको अपना वोट शो करेगा, आप जब क्लिक कर देंगे तब आपको शो करेगा कि कितने परसेंट स्टूडेंट ने कौन सा आंसर किया है वहाँ पे, है ना। तो, अ, सोच समझ के आप आंसर कीजिएगा। और उन सभी क्वेश्चंस के एक सीरीज भी हम स्टार्ट करेंगे जिसमें हम उन जितने भी अभी तक क्वेश्चन, अभी तक मैं 23 क्वेश्चन पोस्ट कर चुकी हूँ vector calculus के, तो जितने भी क्वेश्चन मैंने पोस्ट किए हैं सभी क्वेश्चंस का सोल्यूशन आपको उसमें एक ही क्लास में आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, तो अभी 30 क्वेश्चन हो जाते हैं, इसके बाद हम उसके सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे, तब तक आपका बेस यहाँ से क्लियर हो जाएगा। अगर आपने, अ, अभी तक लगता है कि उन क्वेश्चंस के आंसर्स देने में आप अभी भी, अ, हिचक रहे हैं, अभी तक आपको नहीं आ रहे हैं, तो डेफिनेटली ये सीरीज करने के बाद आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आ जाएंगे। ओके, चलिए जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे triple product.
triple product. अब जब ट्रिपल ही बोल दिया है तो हम थ्री वेक्टर्स लेकर चलेंगे, राइट। Triple product जब हमें करना है और क्योंकि हम वेक्टर, वेक्टर्स की ट्रिपल प्रोडक्ट कर रहे हैं, राइट, तो यहाँ पर दो टाइप की आपके पास, अ, ट्रिपल प्रोडक्ट रहेगी, scalar triple product and vector triple product. Okay, scalar का मतलब क्या होता है? देखिए अगर मैं, अ, दो वेक्टर लेती हूँ ए एंड बी, और ये आप पहले पढ़ भी चुके हो, ए डॉट बी अगर हम करते हैं तो हमें क्या, अ, आंसर मिलता है? एक स्केलर नंबर मिलता है, एक कांस्टेंट वैल्यू मिलती है। ओके, एंड अगर ए क्रॉस बी अगर हम फाइंड आउट करते हैं तो हमें एक वेक्टर क्वांटिटी मिलती है। ओके, इतना सबको पता है कि A dot B scalar quantity होती है और A dot B vector quantity होती है। ऑलराइट, यहाँ पर जब हम, अ, ट्रिपल प्रोडक्ट करेंगे तो हम यहाँ से A B C three vectors ले लेते हैं। Okay, A B C three vectors. अब हम ट्रिपल प्रोडक्ट में भी अभी हमने बताया कि ये दो तरह की होती है triple product, scalar triple product and vector triple product. दो टाइप की हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं ट्रिपल प्रोडक्ट, है ना। तो सबसे पहले हम देखते हैं scalar triple product. इसमें बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा, बहुत ही कुछ। ओके, तो सबसे पहले हम देखा scalar triple product, three vectors हमने लिए। अब क्योंकि नाम ही scalar triple product है, थ्री वेक्टर्स की स्केलर वैल्यू हमें मिल रही है। अगर दो वेक्टर की स्केलर वैल्यू आपको मिल रही है तो आपको, आपको क्या करना पड़ रहा है, ए डॉट बी करना पड़ रहा है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर भी मुझे क्या चाहिए, मुझे डॉट प्रोडक्ट करनी है। लेकिन आपको ये चीज़ समझना है कि जब भी हम डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो हमें दो वेक्टर्स की जरूरत होती है। आ-, आप ऐसा तो नहीं कर सकते लैम्डा इंटू ए वेक्टर, इसको आप डॉट प्रोडक्ट कहेंगे? नहीं कहेंगे। Lambda is any constant value, dot product हमेशा दो वेक्टर्स के बीच में ही होती है। अब क्योंकि मेरे पास थ्री वेक्टर्स हैं तो इनका कैसे जुगाड़ करेंगे हम, क्या कर सकते हैं कि मुझे यहाँ पे, अ, scalar triple product मिल जाए। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे कर देती हूँ A cross B, A cross B करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा, यहाँ से वेक्टर क्वांटिटी मिलेगी, मिलेगी vector quantity. And C vector मेरे पास ऑलरेडी है, सी इज अनदर वेक्टर जो कि थर्ड वेक्टर मेरे पास है। अब मुझे दो वेक्टर्स मिल गए। देखो ए और बी को मैंने वे-, एक वेक्टर में कन्वर्ट कर दिया, किससे कर सकते हो, क्रॉस प्रोडक्ट से कर सकते हो। अब क्योंकि ये भी वेक्टर क्वांटिटी, ये भी वेक्टर क्वांटिटी है, अब आप स्केलर कर सकते हो प्रोडक्ट, है ना। तो यहाँ से अगर मैं स्केलर प्रोडक्ट करती हूँ, so A cross B dot C is called scalar triple product.
Clear? So A cross B dot C, इसको हम कहेंगे scalar triple product, three vectors की स्केलर प्रोडक्ट। Clear that? अब यहाँ पर कुछ ऐसे टिप्स मैं आपको बताती हूँ, यानी कि ऐसी, अ, कंडीशंस, सिचुएशंस जिसको हम कहेंगे, इसको आप बोल सकते हो इंपॉर्टेंट नोट्स, कि किस किस सिचुएशन में ये, अ, जो scalar triple product आप कर रहे हो कहाँ कहाँ पर ये फेल हो सकती है। ओके, अब ए क्रॉस बी ये तो हम ब-, बता चुके हैं, A cross B vector quantity है, सी भी वेक्टर क्वांटिटी है, तो यहाँ पे आप स्केलर प्रोडक्ट दोनों की करोगे, इसको हम कहते हैं, इसीलिए हम इसको कहते हैं scalar triple product है, ये थ्री वेक्टर्स की स्केलर प्रोडक्ट है। ओके, अगर यहाँ पर हम ऐसा लिख दें A dot B into C, this is meaningless. क्या इसका कोई मीनिंग है? इसका कुछ भी मीनिंग नहीं है। क्यों मीनिंग नहीं है? अरे भाई ए डॉट बी ये हमारे पास आ जाती है स्केलर वैल्यू, है ना, और ये कैसी है? वेक्टर क्वांटिटी है। ओके, तो जब आप स्केलर की मल्टीप्लाई, यहाँ पे क्या हो गया, स्केलर की आप मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो इसका कोई भी मीनिंग नहीं होगा, scalar triple product हम इसको नहीं कह सकते हैं। ठीक है, अगर यहाँ पर हम एक दूसरे तरीके से यहाँ पे कर लेते हैं, क्योंकि A dot B scalar value हमें दे रहा है, राइट, इसका मतलब ये जो क्वांटिटी ये क्या शो करेगी कि ए डॉट बी जो है ये इसका मैग्नीट्यूड की आप मल्टीप्लाई कर रहे हो सी वेक्टर के साथ। और अगर ये आपको सिचुएशन मिल भी जाती है, कैसी, अगर ए डॉट बी की वैल्यू आ जाए जीरो, वैसे तो ये क्या है हमारे पास मीनिंगलेस है, इसका मीनिंग मतलब ये scalar triple product के केस में मीनिंगलेस है। अगर मैं यहाँ पे देखती हूँ तो A dot, A dot B into C, इसका क्या मतलब हुआ कि आप जो सी वेक्टर है इसकी मल्टीप्लाई कर रहे हो, multiply with magnitude of A dot B के साथ, यानी कि यहाँ पर हमें कोई कांस्टेंट वैल्यू मिल रही है और उसको आप सी वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो, सिंपल। ओके, अगर ए डॉट बी जीरो हो जाता है then सी वेक्टर हमारे पास क्या होगा, अगर ये जीरो तो सी की वैल्यू भी क्या होगी, जीरो ही होगी। ठीक है, सी वेक्टर हमारे पास क्या मिलेगा, जीरो। क्यों? क्योंकि अगर आप A dot B into C की वैल्यू फाइंड आउट करते हो, then अगर आप यहाँ पे डॉट भी लगा देंगे ना तो भी इसका मतलब डॉट प्रोडक्ट नहीं हो जाता है। काफी बच्चे ये कंफ्यूजन में रहते हैं कि यहाँ पर आपने डॉट का मतलब आप कर क्या रहे हो, डॉट और क्रॉस एक तरह की, अ, वेक्टर्स की मल्टीप्लिकेशन होती है, है ना, जिसको हमने अलग-अलग नाम इसलिए दिया क्योंकि डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो स्केलर क्वांटिटी मिलती है और क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो वेक्टर क्वांटिटी मिलती है, सिर्फ इसीलिए इसको डिफ्रेंशिएट किया गया है। ठीक है, अगर ए डॉट बी हमारे पास जीरो है, that means zero into C, यहाँ से क्या आ जाएगा जीरो, मतलब सी जो होगा वो हमारा क्या होगा, नल वेक्टर होगा। यहाँ से आप ये बता सकते हो then then C vector is null vector. ये जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं इन्हीं पर बेस्ड, जो मैं क्वेश्चन अभी बता रही थी आपको, मैं क्वेश्चन पोस्ट कर रही हूँ यूट्यूब कम्युनिटी में, तो इन्हीं पर बेस्ड ही वो क्वेश्चंस होते हैं जिनको, अ, जो सिर्फ आपके बेसिक को देखते हैं, सिर्फ आपके बेसिक क्लियर होगा तो ही आप उसके आंसर्स कर पाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। यहाँ पर हमने देखा scalar triple product क्या होती है, और अब कुछ प्रॉपर्टी जिसकी है scalar triple product को आप सॉल्व कैसे कैसे कर सकते हो। अगर आपको थ्री वेक्टर्स दे दिए जाएं तो आप उनको कैसे सॉल्व कर सकते हो। एक मेथड तो हमारे पास ये आ गया है, A cross, B dot C, A और बी दो वेक्टर्स की क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे और सी वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट कर देंगे। इसके कुछ और भी शॉर्टकट्स मेथड है जो कि हम अभी देखने वाले हैं, और इसके बाद कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसकी प्रॉपर्टीज़ होती है। Scalar triple product में इंपॉर्टेंट इसकी प्रॉपर्टीज़ ही हैं, उन्हीं पर बेस्ड आपको क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। देखते हैं, देखिए भाई यहाँ से हमें देखना है कि scalar triple product आप कैसे फाइंड आउट करेंगे। Scalar triple product क्या होता है, अभी हमने बताया A cross B dot C. ठीक है, अगर यहाँ पे आपको वेक्टर्स दे दिए जाए, let A vector is A one I, A two J, A three K, B vector is B one I plus B two J plus B three K and C vector is C one I plus C two J plus C three K. जब हमें सॉल्व करना है तो हम क्या करेंगे, हमें डायरेक्ट दिखाई दे रहा है कि हमें A cross B find out करना है। क्रॉस प्रोडक्ट सभी को फाइंड आउट करनी आती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम यहाँ पर लेकर चलते हैं first row component of A vector and second जो हमारे पास यानी कि आई जे के फर्स्ट रो होती है, ये सेकंड रो ये थर्ड रो हो जाती है ना, B one B two B three. इसको हम एक्सपेंड करें, I into A two B three minus A three, पहले ए के लिख लेते हैं, A three B two minus J into A one B three, A one B three minus A three B one and plus K into, आप यहाँ से इस माइनस को अंदर एडजस्ट कर सकते हो, ये पॉजिटिव नेगेटिव हो जाएगा ना, plus K into A one B two minus A two B one. ठीक है, ये हमारे पास आ गई क्रॉस प्रोडक्ट। हमें क्या करना है, हमें इसकी डॉट प्रोडक्ट करनी है with the vector C, A cross B dot C vector. Alright, बार बार मैं एरो नहीं लगाऊंगी अभी, बहुत टाइम लग जाएगा ना। A two B three minus A three B two, और इसको भी मैं पॉजिटिव ले रही हूँ, हम इस सिंबल को अंदर एडजस्ट कर लेते हैं माइनस को, A three B one minus A one B three plus K into A one B two minus A two B one. Dot product चाहिए हमें किसके साथ, हमें चाहिए सी वेक्टर के साथ, C one I plus C two J plus C three K, right. और डॉट प्रोडक्ट कैसे करना होता है, आई आई के कॉफिशिएंट्स मल्टीप्लाई हो जाएंगे, C one into A two B three minus A three B two, okay, plus C two into A three B one minus A one B three plus C three into A one B two minus A two B one, right. अब यही जो आपके पास आंसर आया है, अगर मैं यहाँ पे ऐसे लिखती हूँ, देखिए determinant of A one A two A three B one B two B three C one C two C three. अब आप इसको भूल जाइए, सिर्फ हमें ये एक्सपेंड करना है और इसकी वैल्यू देखनी क्या आ रही है। यहाँ से जब हम एक्सपेंड कर रहे हैं इसको, या तो आप इसके और जो रोज हैं इनको आप इंटरचेंज कर लीजिए, अगर इंटरचेंज नहीं करते हैं, पहले हम इन दोनों को इंटरचेंज कर लेते हैं फिर इसको कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैं थर्ड रो के विद रिस्पेक्ट इसको एक्सपेंड कर लेती हूँ, जैसे हम फर्स्ट रो के विद रिस्पेक्ट एक्सपेंड करते हैं ना, ऐसे मैं यहाँ पे ले लेती हूँ C one with respect to third row, इसको मैं एक्सपेंड कर रही हूँ। सी वन लेंगे तो ये रो ये कॉलम स्किप कर देंगे, यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा A two B three minus A three B two, right, minus C two, minus C two, हम ये वाला कॉलम ये वाली रो स्किप करेंगे एंड यहाँ से आ जाएगा A one B three minus A three B one plus C three with respect to third row expand कर रहे हैं, so this is equals to A one B two minus A two B one, right. इसको मैं ऐसा लिख दूं C one A two B three minus A three B two plus, इसको अंदर एडजस्ट कर दो, A three B one minus A one B three and plus C three A one B two minus A two B one. ठीक है, अब जरा मैच कीजिए, ये क्वेश्चन नंबर मैं फर्स्ट ले लेती हूँ और ये क्वेश्चन नंबर मैं सेकंड ले लेती हूँ। क्या दोनों इक्वेशंस बिल्कुल एज इट इज है, सेम आ रही है? तो यहाँ से हमें क्या पता चलता है कि अगर ए वेक्टर के कंपोनेंट है A one A two A three, B vector के कंपोनेंट है A two A B one B two B three और सी वेक्टर के कंपोनेंट लिए C one C two C three. So अगर हमें scalar triple product find out करनी है तो मैं इसको लिख सकती हूँ एज ए डिटर्मिनेंट।
हम डायरेक्ट, हम ना तो क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे ना ही फिर सी के साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे, हम डायरेक्ट इसको क्या करेंगे, हम इसको इस फॉर्म में डिटर्मिनेंट में लिख देंगे। So this is equals to A one A two A three B one B two B three C one C two C three. अब डायरेक्ट एज अ डिटर्मिनेंट इस फॉर्म में इसको सॉल्व करेंगे। एक्सपेंड करना सभी स्टूडेंट्स को आता है, यहाँ पे सिर्फ हम एक्सपेंड, अब जरूरी नहीं है आप थर्ड रो से ही एक्सपेंड करेंगे, आप किसी भी रो के विद रिस्पेक्ट इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। जैसे नॉर्मली हम क्या करते हैं, फर्स्ट रो के विद रिस्पेक्ट एक्सपेंड करते हैं, तो आप ऐसे ही एक्सपेंड करेंगे। अंडरस्टैंड? तो ये uh, जो आपका शॉर्टकट फॉर्मूला हमें मिल जाता है यहाँ से scalar triple product को सॉल्व करने का। अब देखिए कितना लेंथी हो जाता है, पहले ए क्रॉस बी करेंगे फिर सी के साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे, है ना। हम डायरेक्ट इसको डिटर्मिनेंट, इनके जो कंपोनेंट्स होंगे, जो भी आपको कंपोनेंट्स गिवन है ए बी सी वेक्टर के, उनको आप एज अ रो लिखो और डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड करो। Clear that? अब इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसकी प्रॉपर्टीज है जो कि आपको बहुत अच्छे से समझनी है। प्रॉपर्टीज स्टार्ट करते हैं, और प्रॉपर्टीज स्टार्ट करने से पहले सभी स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म कर देते कर दें कि अगर आपको vector calculus के नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो जल्दी ही आपको New Era Maths Application के फ्री स्टडी मटेरियल में ये नोट्स जो है आपको मिल जाएंगे। कुछ बुक्स के मैं जो नोट्स हैं वो वहाँ पे डाल चुकी हूँ, और अभी तक जिन स्टूडेंट्स ने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। फर्स्ट या हम कहें कि ओल्ड सेमेस्टर्स की बुक्स के कुछ एक बुक के, सभी तो नहीं कहेंगे अभी, कुछ एक बुक के नोट्स आपको वहाँ पे मिलेंगे। अब इवन सेमेस्टर्स के हम स्टार्ट कर रहे हैं तो vector calculus से ही हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो vector calculus के जल्दी ही आपको देखने को मिलेंगे New Era Maths Application पर। और ये आपको free study material option show करेगा। जैसे ही आप लेफ्ट हैंड साइड पर जो थ्री लाइन्स होती है, आपको थ्री लाइन्स इस टाइप से शो करेगा। जैसे ही आप एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, इन थ्री लाइन्स पे क्लिक करोगे और फ्री स्टडी मटेरियल ओपन करेंगे तो आपको vector calculus के नोट्स की पीडीएफ मिल जाएगी। एंड ये जो मैं आपको जो बुक यहाँ से स्टार्ट करवा रही हूँ, इसकी पीडीएफ्स भी आप ले सकते हो। जिस बुक से मैं पढ़ा रही हूँ, जीवन संस पब्लिकेशन की बुक से, न्यू यहाँ पर आप जो Telegram ग्रुप है उसको आप ज्वाइन करेंगे और ये इस ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, या फिर आप सर्च कर सकते हो B A B S C maths by Anju ma'am. काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे कहते हैं कि मैम ये ग्रुप ज्वाइन नहीं होता है, तो आप मुझसे कांटेक्ट करेंगे। मैंने कई बार देखा है कि मैं जब खुद ट्राई करती हूँ तो इजीली ग्रुप ज्वाइन हो रहा है। कुछ इश्यू होगा तो देखा जाएगा फिर। Eight zero five three six double three four double three आप या तो WhatsApp कर सकते हो, या अगर ग्रुप ज्वाइन नहीं होता है तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हो। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। Scalar triple product is not changed if cyclic order of vectors is maintained. देखिए ध्यान रखिएगा, जब भी हम scalar triple product की बात करते हैं, so A cross B dot C, इसको आपको डिनोट कैसे करना है, इस टाइप से कैपिटल ब्रैकेट्स हमें लेना है और कॉमास नहीं लगाना है, ऐसे कॉमास नहीं लगाना है, राइट। ए बी सी इस टाइप से हम इसको डिफाइन, यानी इसको आप इस फॉर्म में लिख सकते हो। और अभी मैंने बताया अगर ए बी सी के कंपोनेंट लेने हैं तो हम इसको ऐसे ओपन करते हैं, A one A two A three, B one B two B three, यानी सॉल्व करेंगे, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो हम इस डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड कर देते हैं और हमें इसकी वैल्यू मिल जाती है, राइट। अब ये कहता है कि scalar triple product is not changed if cyclic order. अब ये साइक्लिक ऑर्डर क्या है, देखो अगर मैं यहाँ पे लिखती हूँ A B C, okay, cyclic order समझने के लिए अगर मैं यहाँ पे लेती हूँ एक सर्कल ए, ये फिर इधर जा रहा है, फिर ये इधर जा रहा है, मेरे पास थ्री वेक्टर्स हैं, ओके। ए के बाद कौन आ रहा है, बी, बी के बाद कौन आ रहा है, सी आ रहा है। तो इसी को अगर मैं ऐसे लिखूं B C A, B C A, तो कुछ चेंज आ रहा है? नहीं आ रहा, क्योंकि देखिए बी के बाद सी, सी के बाद ए, एक साइकिल में चल रहे हैं। पहला वेक्टर कोई भी हो मैटर नहीं करता, साइकिल चेंज नहीं होनी चाहिए, डिफरेंट नहीं होनी चाहिए, राइट। अब यहाँ पर अगर मैं नेक्स्ट साइकिल लेती हूँ तो क्या, क्या आ सकता है, सी ए बी लिख सकते हैं ऐसा, सी ए बी। तो इन तीनों की वैल्यूज इक्वल रहेगी। इक्वल क्यों रहेगी, देखो जब मैंने ए बी सी लिखा तो ए के कंपोनेंट फर्स्ट रो में, बी के कंपोनेंट सेकंड रो में, सी के कंपोनेंट थर्ड रो में लिखे हैं, राइट। अगर मैं इसी डिटर्मिनेंट को, इस डिटर्मिनेंट को क्या मैं ऐसे, चलो यहाँ लिखती हूँ, नंबर नोट कर लिया होगा आपने अभी तक। अगर मैं यहाँ पे लिखती हूँ, इसको भी हटा दे, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट सभी को पता है कि अगर मैं रोज को इंटरचेंज करती हूँ तो नेगेटिव सिंबल आता है, right. Negative symbol A one A two A three, मैं क्या करती हूँ, मैं बी और टू को इंटरचेंज कर दे, सॉरी सेकेंड रो, रो टू और रो थ्री को इंटरचेंज कर देती हूँ, okay. C one C two C three, B one B two B three, तो यहाँ पे क्या आ गया, माइनस का सिंबल आ गया। प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट, ओके। और इसी को अगर आप scalar triple product में लिखना चाहो तो कैसे लिखोगे, नेगेटिव हमारे पास चल रहा है, ये किसके कंपोनेंट है, ए वेक्टर के, ये किसके हैं, सी वेक्टर के, ये किसके हैं, बी वेक्टर के। तो हमने देखा यहाँ पे अगर आपने इसको लिखा ए सी बी, अगर आपने दो वेक्टर्स को इंटरचेंज किया तो क्या आ रहा है मेरे पास, नेगेटिव सिंबल आ जाता है। समझ में आया? तो यहाँ पे जैसे ही आपने इसकी साइकिल को तोड़ा, नेगेटिव सिंबल आ गया। ऑलराइट, अगर आप इसको फिर से चेंज कर दोगे, आप इसको इसके साथ कन्वर्ट कर रहे हो, रो सेकंड को रो फर्स्ट के साथ कन्वर्ट कर रहे हो, तो क्या मिलेगा मुझे यहाँ पे C one C two C three, A one A two A three, B one B two B three, ठीक है। जैसे आपने इंटरचेंज किया तो इसमें एक माइनस और आ गया, क्योंकि हमने इन दो रोज को इंटरचेंज किया, माइनस वन स्क्वायर हो जाएगा, एक नेगेटिव पहले था, एक और आ गया, पॉजिटिव हो गया, ठीक है। इसको आप कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे सी ए बी। क्या ये साइकिल बन रही है? सी के बाद कौन आ रहा है, ए आ रहा है, ए के बाद कौन आ रहा है, बी आ रहा है। क्लियर that? अगर प्रूव करना आ जाएगा तो इस टाइप से डिटर्मिनेंट की हेल्प से हमें प्रूव करना पड़ेगा कि अगर आपसे ये, अ, प्रूव करना आ जाए कि prove that A B C scalar triple product of this equals to minus of A C B, ठीक है, शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है प्रूव करना, राइट। तो आप डिटर्मिनेंट ओपन करेंगे, आप इंटरचेंज करेंगे एंड then show करेंगे कि ये डिटर्मिनेंट उसके इक्वल है। इस टाइप से आपको प्रूव करना है। क्लियर that? तो ये आप, अ, किसी भी वेक्टर को इंटरचेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या कहता है, scalar triple product की वैल्यू सेम रहेगी। अब देखो इसकी वैल्यू, क्योंकि ये तो पॉजिटिव हो गया, राइट, तो ये किसके इक्वल हमारे पास इस ये डिटर्मिनेंट और ये डिटर्मिनेंट इक्वल ही तो चल रहे हैं, ये किसके इक्वल, इसके इक्वल चल रहा है। तो यहाँ से मेरे पास आ जाता है रिजल्ट कि अगर A B C scalar triple product को आप साइक्लिक ऑर्डर में वेक्टर्स को इंटरचेंज कर रहे हो ना, वेक्टर्स को चेंज कर रहे हो, तो काम चलेगा, वही वैल्यू आएगी। यहाँ से अभी मैंने बताया आपको बी सी ए अगर आप लिखेंगे इसकी वैल्यू इक्वल होगी सी ए बी, तीनों की वैल्यू इक्वल रहेगी। और जैसे कि अभी हमने प्रूव किया यहाँ पे, अगर आपने एक वेक्टर को इंटरचेंज किया तो नेगेटिव आ गया। Okay, scalar triple product A B C is equals to minus A C B, मैंने इन दोनों को इंटरचेंज कर दिया। अगर आप फिर से इंटरचेंज कर रहे हो, जो आसपास वेक्टर उन्हीं को तो इंटरचेंज कर सकते हो, राइट। ये किसके इक्वल आ जाएगा, एक माइनस और आ जाएगा, सो सी ए बी आ जाएगा। क्लियर that? तो इस टाइप से ध्यान रखना है आपको कि ये जो, अ, फर्स्ट प्रॉपर्टी है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है और इसी पर बेस्ड आगे की आपके पास प्रॉपर्टीज मिलने वाली है। ओके, नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं। देखिए सेकंड प्रॉपर्टी क्या कहती है, अ, प्रॉपर्टी सेकंड कहता है कि A cross B dot C ये इक्वल होगा A dot B cross C. मतलब हमने क्या करा, हमने क्रॉस और डॉट के सिंबल को इंटरचेंज कर दिया, समझ गए। यहाँ पे ए और बी के बीच में क्रॉस था, हमने यहाँ पे क्या कर दिया, अ, यानी कि हमारा जो वेक्टर्स का ऑर्डर है वो वही है। ध्यान से देखिएगा, वेक्टर्स का ऑर्डर ए बी सी है, यहाँ पर भी ए बी सी है, बट जो क्रॉस प्रोडक्ट थी, क्रॉस यहाँ पे डॉट, इनको हमने इंटरचेंज कर दिया तो दोनों की वैल्यू इक्वल रहेगी। ये आपको यहाँ पे प्रूव करना, और ये प्रॉपर्टीज प्रूव करना बिल्कुल आती है। तो प्रूव कैसे करोगे, अभी हमने क्या बताया कि A cross B dot C, इसको आप क्या लिख सकते हो, determinant of A one B one C, oh sorry, A one, A two, A three. और ये ध्यान रखना कि बार बार हम ये लिखेंगे नहीं कि ए के ये कंपोनेंट है, this is understood, है ना, स्टार्टिंग में हमने बता दिया है आपको दिस। ये हमारे पास है डिटर्मिनेंट, किसकी value A dot, A cross B dot C, और इसको हम कैसे बताते हैं, A B C, this is scalar triple product. Okay, हमें ये प्रूव करना है कि A dot B cross C होना चाहिए। ओके, अब यहाँ से इसकी जो वैल्यू हमने फाइंड आउट की थी एज अ डिटर्मिनेंट, इसी तरीके से आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। मतलब यहाँ से जब हम इनको दोनों को इक्वल प्रूव करेंगे ना, तब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ से डिटर्मिनेंट सॉल्व करना पड़ेगा। जैसे, अ, सबसे पहले हमने यहाँ पे A cross B find out किया, ये चीज़ हम पहले प्रूव कर चुके हैं। ए क्रॉस बी की वैल्यू हमने फाइंड आउट की, देन सी के साथ डॉट प्रोडक्ट किया। इसी तरीके से आप यहाँ पे लिखोगे right hand side B cross C, आप सबसे पहले सॉल्व कीजिएगा। बी क्रॉस सी की वैल्यू क्या होगी, I J K B one B two B three C one C two C three, and this equals to I into B two minus, sorry C three minus B three C two minus J into B one C three minus B three C one plus K into B one C two minus B two C one. ठीक है, ये इसके क्रॉस जो प्रोडक्ट है वो आ जाती है। ए के साथ डॉट करना है अब हमें, A dot B cross C find out करना है। तो ए वेक्टर क्या था, ए वेक्टर हमारे पास था A one I A two J plus A three K. इसके साथ आप डॉट प्रोडक्ट करेंगे, आई के कंपोनेंट की मल्टीप्लिकेशन आई के साथ कर दें, A one into B one C three minus B three C two. Okay, यहाँ से माइनस को एडजस्ट कर लेते हैं, प्लस मैं यहाँ पे प्लस लेकर चल रही हूँ symbol, A two this is, uh, equals B three C one minus B one C three plus A three into B one C two minus B two C one. Alright, अब ये जो आपके पास वैल्यू आई है, अब मैं यहाँ पे लेकर चलती हूँ। Now determinant of A one A two A three B one B two B three C one C two C three, इसको मुझे एक्सपेंड करना है। जब हमने ये प्रूव किया था तो हमने थर्ड रो के विद रिस्पेक्ट एक्सपेंड किया था, जब हम ये प्रूव करेंगे तो हम फर्स्ट रो के विद रिस्पेक्ट एक्सपेंड कर देंगे और यही आंसर आ जाएगा आपके पास। Clear that? जब इसको हम एक्सपेंड करते हैं, this is, अच्छा मैंने उल्टा लिख दिया भाई, यहाँ पे बी टू आएगा ना, ठीक है। अब जब इसको एक्सपेंड करोगे with respect to first row तो आपके पास यही वैल्यू आएगी जो ये वैल्यू आई हुई है। मतलब A dot B cross C का भी यही डिटर्मिनेंट आ रहा है और A cross B dot C का भी यही डिटर्मिनेंट आ रहा है, that means दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो सेकंड प्रॉपर्टी कहती है कि अगर आप डॉट और क्रॉस प्रोडक्ट को इंटरचेंज कर देंगे तो वैल्यूज सेम रहेंगी।
Understand? तो एक रिजल्ट यहाँ से नोट कर लो, A B C scalar triple product को अगर मैं इस टाइप से डॉट और क्रॉस में लिखूंगी ना, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ A cross B dot C, या फिर इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ A dot B cross C. पीछे वाले वेक्टर्स की क्रॉस कर दे, ए के साथ डॉट प्रोडक्ट कर ले, तो दो, जो दोनों की वैल्यू इक्वल आएगी, राइट। थर्ड प्रॉपर्टी क्या कहती है? प्रॉपर्टी थर्ड में कहता है कि अगर आपके पास, अ, scalar triple product में दो वेक्टर्स या दो से ज़्यादा वेक्टर्स इक्वल हो जाते हैं, then उसकी वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी। मतलब ए बी बी, राइट, तो इसकी वैल्यू क्या होगी? ज़ीरो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो वेक्टर्स सेम आ गए। क्यों होगी ज़ीरो वैल्यू? डिटर्मिनेंट में लिख दे इसको, चलो इसकी वैल्यू लिखती हूँ मैं। डिटर्मिनेंट फॉर्म में ए के कंपोनेंट होंगे A one, A two, A three, B के होंगे B one, B two, B three, और यहाँ पे भी बी के कंपोनेंट लिखोगे, राइट। अब देखो डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी क्या कहती है कि अगर दो रो या दो कॉलम सेम आ जाते हैं तो मुझे वैल्यू क्या मिलेगी? ज़ीरो मिलेगी। So this scalar, uh, triple product is also zero when two और more than two vectors are same. ठीक है, थर्ड प्रॉपर्टी हमारे पास है ये। फोर्थ प्रॉपर्टी क्या कहती है? Scalar triple product जो, अ, हमारी ज़ीरो आएगी अगर दो वेक्टर्स एक दूसरे के पैरेलल वेक्टर हो जाते हैं। ये चीज़ समझने की है, वैसे सेम चीज़ ही है, कोई, अ, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। मतलब क्या कह रहा है यहाँ पे, थ्री वेक्टर्स आपके पास है, ओके। अगर यहाँ पे if B parallel to C then A B C scalar triple product is zero. क्यों भाई ऐसा क्यों? क्योंकि, अ, जो बी वेक्टर सी वेक्टर के अगर पैरेलल है तो मैं क्या लिख सकती हूँ यहाँ से, B is equals to any constant into C vector. अगर दो वेक्टर पैरेलल होते हैं तो हम एक दूसरे की वैल्यू कैसे बताते हैं, यानी कोई भी कांस्टेंट मल्टीप्लाई होता है, राइट। बी अगर सी के पैरेलल है तो बी वेक्टर की वैल्यू क्या होगी, एनी कांस्टेंट इनटू सी। ठीक है, तो यहाँ पर, अ, जो वैल्यू मेरे पास है बी, इसको अगर मैं ओपन करती हूँ, देखिए इसको मैंने ओपन किया, A one, A two, A three, B one, B two, B three and C one, C two, C three, right. फिर हमने क्या कहा कि भाई बी तो सी के पैरेलल है, अगर सी के पैरेलल है तो बी की वैल्यू होगी के इंटू सी, के इंटू सी होगी तो हर एक कंपोनेंट से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो बी की वैल्यू मैं क्या लिख सकती हूँ, अगर बी वेक्टर मेरे पास था B one I B two J plus B three K, ये किसके इक्वल है, K one, K into C one I, K into C two J, K into C three K. और जब दो वेक्टर इक्वल होते हैं तो उनके कंपोनेंट्स भी इक्वल होते हैं। बी टू की वैल्यू ये, बी थ्री की वैल्यू के into C three, right. Put कर देते हैं यहाँ पे, ये, ये आ जाएगा A one, A two, A three, B one की वैल्यू क्या आ जाएगी, uh, this is K into C one, K into C two, K into C three, and third row is as it is.
ठीक है, डिटर्मिनेंट में अगर एक रो के पास सेम कांस्टेंट है तो उसको मैं बाहर ले सकती हूँ, तो के ही बाहर आएगा, पता है ना। डिटर्मिनेंट में किसी नंबर से अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो किसी रो या कॉलम से मल्टीप्लाई करोगे, और जब कॉमन निकालोगे तो किसी एक रो किसी एक कॉलम से आप कॉमन निकाल सकते हो। मैट्रिक्स में हर एक नंबर से मल्टीप्लाई होगा और कॉमन निकालेंगे तो हर एक नंबर से ही कॉमन आएगा। ठीक है, तो यहाँ से, अ, के, अ, हमारे पास कॉमन आ गया, फिर से दो रो सेम आ जाती हैं, वैल्यू क्या आएगी, जीरो। ठीक है, तो यहाँ पर कोई भी दो वेक्टर ए बी सी में से कोई भी दो वेक्टर अगर आपस में पैरेलल है तो scalar triple product की वैल्यू जीरो आती है। ठीक है, तो ये scalar triple product के बारे में जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी था, बेसिक सी चीज़ है, राइट। अब आप कोई भी क्वेश्चन इजीली कर पाओगे। इसके बाद आपके पास है, अ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल इंटरप्रिटेशन एंड एक वॉल्यूम ऑफ टेट्राहेड्रॉन। दोनों को बहुत अच्छे से करेंगे, अच्छे से समझ के बेसिक क्लियर करके हम उसको जानेंगे, और scalar triple product से क्या उसका रिलेशन है, क्या नाता है, ये हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, तो दोनों आपस में लिंक्ड है। हम ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन इसलिए कर रहे हैं ताकि आप अच्छे से समझ जाओ और आपके पास जो बेसिक क्वेश्चंस आते हैं जब आप एमएससी एंट्रेंस देंगे ना आगे जाके, जो भी स्टूडेंट मैथ्स एमएससी करना चाहता है, तो ये चीज़ें बहुत हेल्पफुल होती है। अच्छे से आपको पढ़ाई करनी है, अच्छे से कॉन्सेप्ट को समझ के चलना है। नोट्स स्टार्ट कर दीजिए बनाना। कोई भी अगर आपकी क्यूरी है तो जो मैंने नंबर लिखा था वहाँ पर आप शेयर कर सकते हो। जितना भी मुझे टाइम मिलेगा मैं आप लोगों के जो डाउट्स हैं वो लेने की कोशिश करूँगी। हाँ, ओनली व्हाट्सएप। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye, take care.